करना ट्रका के राजपाल त्री थावर्चन गहलोजी मुख्य मंत्री श्री बसवराज बुम्बाई जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी गण, राज्य सरकार के मंत्री गण, सांसद गण, विधायक गण, और करना ट्रका के और देश के मेरे नवजवान साथियों मुरू साविरा मठा, शिद्धार उठा मठा, इंतहा अनेग मठागला छेत्र के नन्ना नमस्कार गलू, रानी चेन्नम्माना नांडू, संगोली रायन नाना बिडू, इपुन्य भुमिगे, नन्ना नमस्कार गलू, करणा ट्रका का ये खेत्र, अपनी परंपरा, संस्कृती और ग्यान के लिए प्रसिद्ध है, यहां की अनेक विभूतियों को ज्यान पीट पुरसकार से सम्मानित किया गया है, इस खेत्र ने देश को एक से बढ़कर एक महान संगीत कार दिये हैं, पंडित कुमार गंदर्व, पंडित बसवराज राजगुरू, पंडित मल्लिकारजुन मांसोर, भारत रतना, पंडित भिमसेन जोशी, और पंडिता कंगुभाई हंगल जी को मैं आज पुबली की धर्ती पर आकर नमन करते हुई अपनी स्रधान्जली देता हूँ, साथियों, साल दोहजार तेईस में, राष्टिय युवाद दिवस का ये दिन, बहुत विशेश है, एक और, ये उर्जा महोच साओ, और दूसरी और, आज़ादी का अमरुत महोच साओ, उठो, जागो, और लक्स दे पहले मत रुको, एली, एद देली, गुरु मटवातन का निल्द दिरी, विवेक का निंजी का ये उद्गोश, भारत के युवाओं का जीवन मंत्र है, आज, अमरित काल में हमें, अपने कर्तव्यों पर जोड देते हुए, अपने कर्तव्यों को समत्ते हुए, तेश को आगे बढ़ाना है, और इसमें भारत के युवाओं के सामने स्वामी विवेक का निंजी की बड़ी प्रेरणा है, मैं इस आउसर पर स्वामी विवेक करनंजी के चरणों में नमन करता हूँ, अभी कुछ दिन नहीं पहले करनाटका की धर्ती के एक और महान संत्त, त्री सिद्देश्वर स्वामी जी का देहावसान हुआ है, मैं सिद्देश्वर स्वामी जी को भी आदर पुर्वक स्थ्धान लियर्पित करता हूँ, चाथियों स्वामी विवाकनंजी का करनाटका से अधवुत रिष्टा था, उन्होंने अपने जीवन काल में करनाटका और इस छेत्र की कई यात्राएं की थी, बंगलुरू जाते समय वो हूबली धारवाण भी आये थे, इन यात्राओंने उनके जीवन को एक नई दिशा दी थी, मैसुरू के महराजा भी उन लोगों में से एक थे, जिनोंने स्वामी विवेकनंजी को शिकागो यात्रा में उनकी मदद की थी, स्वामी जी का भारत भ्रह्मन इस बात का भी प्रमाण है, कि कितनी ही सदियों से हमारी चेतना एक थी, एक राष्ट्र के रुप में हमारी आत्मा एक थी, ये एक भारत स्रेश्ट भारत की भावना का अमार उदहरन है, इसी भावना को अमुरित काल में देश नए संकल्पों के साथ आगे बढ़ा रहा है, साथियों, स्वामी विवेकान जी कहते थे, कि जब युवा उर्जा हो, जब युवा शक्ती हो, तो भविश्य का निर्मान करना, राष्ट का निर्मान करना, उतना ही आसान होता है, करना टका की इस धर्ती ने, खुद ऐसी, कितनी ही महान विभूतिया दी है, जिन्होंने, अपने कर्तव्यों को, सर्वो पर ही रखा, पेहद कम उम्र में, असाधारन काम किये, कित्तूर की राणी चिन्नमान, देश की अग्रणी महिला, स्वतंत्रता सेनानियों में से एक थी, उन्होंने सबसे मुश्किल समय में भी, आजादी की लडाई को नित्रुत्व दिया, राणी चिन्नमा की ही सेना में, उनकी साथी संगोली रायना, एचे वीर युद्धा भी, जिनके शावरिय ने प्रिटिक सेना का होसला तोड़ दिया था, इसी धर्ती के नाराएन महादेव, डोनी, मात्र चौदा साल की उम्र में, देश के लिए बलिदान देने वाले शहीद बने थे, युवा की जिवडता क्या होती है, उसके होसले कैसे मौद को भी मात दे सकते हैं, ये करनाटका के सपूत, लांस नायक, हनमन थपा खोपण ने, सिया चीन के पाड़ों में दिखा दिया था, माइनस फिप्टी फाइव डिग्री तापपान में भी, वो छे दिन तक, मर्ट से मुकाबला करते रहे थे, और वहां से जिंदा निकल करके आये थे, ये सामर्था, केवल शौर्यत तक ही सिमित नहीं है, आप देखिए, त्रिविश्वे स्वनिया जी ने, इंजिनियरिंग में, अपना लोहा मनवा कर, ये साबित किया, कि युवा प्रतिभा, किसी एक दाइरे में बंदी नहीं होती है, इसी तरह, देश के अलग-अलग हिस्सों में, हमारे युवाओं की प्रतिभा, और ख्शंता, एक से एक, कल्पना अतीत, अविश्वस्णिया, उदारों का अंबार लगा हुआ है, आज भी, मैच से लेकर के साइंस तक, जब दुनिया के मंचों पर प्रतियोगिताय होती है, तो भारतिय युवाओं की काबिलियत, विश्वकों, विश्वित कर देती है, साथियों, अलग-अलग कालखंड में, किसी भी राष्ट के लिए प्रत्विक्ताय बदलती है, उसके लक्ष बदलते हैं, आज, 21 सदी के जिस पड़ाओं पर हम भारतिये पहुँचे हैं, हमारा भारत पहुचा है, वो उपयुक्त समय सद्यों के बाद आया है, और इसकी सबसे बड़ी बज़ा है, भारत का, ये युवा सामर्थ है, ये युवा शक्ती, आज भारत एक युवा देश है, दुनिया की बड़ी युवा आबादी, हमारे देश में है, हिंदुस्तान में है, युवा शक्ती is the driving force of India's journey. The next 25 years are important for building the nation. युवा शक्ती's dreams decide India's direction, ङόςक्ति किस्स आपरैंस, शाहिछे अंशियश् स्थिण किर इंटियों, शाहिछे अन्शियश्य थी ने थाहिपों पार्ञत्सों यद भृत्स अशिया बडगर हॉंग सब्अड़्य थाद्गे काहिद हें? with our efforts. To be young is to be dynamic in our efforts. To be young is to be panoramic in our perspective. To be young is to be pragmatic. Friends, if the world looks to us for solutions, it is because of the dedication of our Amrit generation. आज जब दुनिया भारत की तरफ इतनी उम्मीदों की नजर से देख रही है, तो इसके पीछे आप सभी मेरे युवा साती है. आज हम दुनिया में पांचवे नंबर की अर्थिववस्ता है, और हमारा लक्ष है कि हम इसे टॉप थ्री में लेकर के जाएं. देश की ये इकोनमिक ग्रोथ हमारे युवाओं के लिए अपार आउसर लेकर आएगी. आज हम क्रिशी के खेत्र में दुनिया की अग्रणी ताकत है. क्रिशी के खेत्र में टेक्नलोजी और इनोवेशन से एक नया रिवालूशन आने वाला है. इसमें युवाओं के लिए नए आउसर पैदा होंगे. नई उचाईयों पर जाने के नए रास्ते खुलेंगे. स्पोर्ट्स के खेत्र में भी आज भारत दुनिया की एक बड़ी पावर बनने की तरफ अग्रेसर हो रहा है. ये भारत के युवाओं के सामर्थ के कारण ही संभव हो पा रहा है. आज गाहों, शहर हो या कस्बा, हर जगा उफान पर है युवाओं का जज़बा. आज आप इन बन्दलाओं के साक्षी बन रहे हैं, कल आप इसकी ताकत से future leader बनेंगे. Friends, this is a special time in history. You are, you are a special generation. You have a special mission. This is the mission of making an impact for India on the global scene. For every mission, a foundation is needed. Whether it is economy or education, sports or startups, skill development or digitalization, in every domain, a strong foundation has been laid in the last eight, nine years. The runway is ready. The runway is ready for your take-off. Today, there is a great optimism in the world towards India and its youth. This optimism is about you. This optimism is because of you. And this optimism is for you. Today, there are global voices saying this century is India's century. It is your century. The century of India's youth. There are global surveys saying majority of the big investors want to invest in India. These investors want to invest in you. India's youth. Indian startups are getting record investments. Many global companies are setting up manufacturing plants to make in India. From toys to tourism, defense to digital India is making headlines across the world. So, this is a historic time when optimism and opportunity are coming together. Sathiyo, humare desh mein hume saathe naari shakti ko aur naari shakti ne raashtra shakti ko jagrut rakhne bidhane ka kama kiya hai. Abaaj anadhi ke is aamrit kaal me mahlaye हमारी बेटिया और नए नए पराक्रम करके दिखा रही है भारत की महलाएं आज फाइटर जेट्स उड़ा रही है सेना में कॉम्बेटिव रोल्स में सामिल हो रही है साइंस, टेक्नलोजी, स्पेस, स्पोर्ट ऐसे हर छेत्र में हमारी बेटिया बुलंदिया छू रही है यह उद्गोश है कि भारत अब पूरी शक्ति से अपने लक्षांकों की और बढ़ रहा है साथियों हमें 21 सदी को भारत की सदी बनाना है और इसलिए यह जरूरी है कि हम वर्तमान से दस कदम आगे की सोचे हमारी सोच फिचरिस्टिक हो हमारी एप्रोच फिचरिस्टिक हो यह जरूरी है कि युवा आकांग छाओं की पूर्ति के लिए आप पॉजिटिव डिस्रप्शन करें पिश्व के आधुनिक देशों से भी आगे चलें अगर हम याद करें आज से दस बिस वर्त पुर्व ऐसी कितनी ही चीज़े अस्वित्व में भी नहीं थी जो आज हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा है इसी तरह आने वाले कुछ वर्षों में संबवतह ये दसक खत्म होने दे पहले-पहले हमारी दुनिया एकदम बदलने वाली है आर्टिफिशल इंटेलिजेंस, मशिन लर्निंग, इंटरनेट अब तिंस और ए आर बी आर जैसी इमर्जिंग टेक्नामजी एक नए स्वरूप पे इवाल हो चुकी होंगी तेटा साइंस और साइबर सिकुरिटी जैसे शब्द कहीं ज़्यादा गहराई से हमारे जीवन के हर आयाम से जुड़ चुके होंगी हमारी सिक्षा से लेकर देश की सुरक्षा तक हेल्ट केर से लेकर कॉम्मिनिकेशन तक सब कुछ एडवांस टेकनोलोजी के जरिये एक नए अवतार में दिखने वाला है आज जिन कामों का अस्तित्व भी नहीं है आने वाले समय में वो युवाओं के लिए मेंस्ट्रीम प्रोफेशन होने की संभावना है इसलिए यह जरूरी है कि हमारे युवा फ्यूचर स्किल्स के लिए खुद को तयार करें दुनिया में जो कुछ नया हो रहा है हमें उससे खुद को जोड़ना होगा जो काम कोई नहीं कर रहा है हमें उन्हें भी करना होगा नई पीड़ी को इस माइंड सेट से तयार करने के लिए देश नई राश्तिय शिक्षानिती के जरिये प्रैक्टिकल और फिटरिस्टिक एजुकेशन सिस्टिम तयार कर रहा है आज स्कुल से ही इनोवेटिव और स्कील ओरियेंटेड एजुकेशन पर फोकस है युवाओं के पास आज चोईस के हिसाब से आगे बढ़ने की आजादी है ये बुनियाद वविश्के भारत का अंदिर्मान करने वाले फ्यूचर रेडी फ्यूचर रेडी युवाओं को तयार करेगी साथियो आज इस तेजी से बदलते विश्व में स्वामी विवेकरन जी है दो संदेश हर युवा के जीवन का हिस्सा होने चाहिए ये दो संदेश हैं इस्टिजूशन और इनोवेशन इस्टिजूशन तब बनता है जब हम अपने विचार को विस्तार देते हैं टीम स्पिरिट से काम करते हैं आज हर युवा को चाहिए कि वो अपनी इंडिविजल सक्सेस को टीम सक्सेस के रुपे विस्तार देगे यही टीम स्पिरिट टीम इंडिया के रुपे विक्सीद भारत को आगे ले जाएगा मेरे युवा साथियों आपको स्वामी विवेखानन जी एक और बात याद रख रही है इनोवेशन के लिए भी स्वामी विवेखानन जी कहते थे हर काम को तीन चरणों से गुजरना पड़ता है उपहाँच, पीरोत और स्विक्रुति और अगर इनोवेशन को एक लाइन में परिवासित कर रहा है तो वो यही है उदारण के लिए कुछ साल पहले देश में डिजिटल पेमेंट की शुरात होई थी तो कुछ लोगों ने इसका खूब मजाक उड़ाया था स्वच्छ भारत अभ्यान शुरू हुआ तो भी इन लोगों ने कहा कि यह सब भारत में चलने वाला नहीं है देश गरीबों के लिए पैंकों में जंदन खाते खुलवा रहा था योजना लेकर आया उसका भी मजाक उड़ाया कोवीड के समय हमारे वैज्ञानिक स्वदेशी वैक्सिन लेकर आये तो उसका भी उपहास किया गया कि यह काम भी करेगा या नहीं लेकिन आप देखिए आज भारत डिजिटल पेमेंट में वर्ल लिडर है आज जंदन खाते हमारी एकोनामी के एक बड़ी ताकत है वैक्सिन के खेत्र में भारत के उपलब्दी की दुनिया में चर्चा हो रही है इसलिए आप युवाओं के पास अगर कोई नया आइडिया है तो याद रखें कि आपका उपहास हो सकता है विरोध हो सकता है लेकिन अगर अपने आइडिया पर आपको यकीन है तो उस पर ठीके रहिए उस पर भरोसा मनाये रखिए आपकी सबलता मजाग बनाने वालों की सोच से कहीं बड़ी साबित होगी साथियों युवाओं को साथ लेकर आज देश में लगातार कुछ न कुछ नए प्रयास और नए प्रयूब हो रहे है इसी कड़ी में नेशनल यूथ फेस्टिवल में भी देश के अलग-अलग राज्यों के हुआ विबिन्न प्रतियोगी तो हमें हिस्सा लेने के लिए जुटे हैं ये कुछ-कुछ कॉंपिटिटिव और कॉपरिटिव फेडरलिज्म की तरह है क्या अलग-अलग राज्यों के युवा स्वस्त प्रतिश परधा की भावना लेकर अपने कॉशल का प्रदसन करने आए यहां ये जादा महत्पुन नहीं है कि कौन जीता क्योंकि हर सिती में जीत भारत की होगी क्योंकि यूथ फेस्टिवल में हमारे युवाओं का टैलन निखर कर सामने आएगा आप यहां एक दूसरे से कंपुटिशन करने के साथ साथ एक दूसरे के साथ कोपरेट भी करेंगे इसलिए तो कहां जाता है कि कंपुटिशन तब ही हो सकता है जब उसमें भाग लेने वाले एक नियम को पालन करवाने में एक दूसरे का सयोग करें हमें कंपुटिशन और कोपरेशन की स्प्रीट को लगातार आगे बढ़ाना है हमें हमारे हर लक्ष में ये सोचना है कि हमारी इस सभलता से देश कहां पहुचेगा आज देश का लक्ष है विक्सित भारत शसक्त भारत हमें विक्सित भारत के सपने को पुरा किये बिना न रुकना है न विराम करना है मुझे विश्वास है हर युवा इस सपने को अपना सपना बनाएगा अपने कंदों पर देश की ये जिम्मेदारी लेगा इसी विश्वास के साथ आप सभी को एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुपकामनाए मुझे विश्वास्वाद मुझे मुझे करना है अपना इसकाम बहुत ऑच्पक्राभा इसिrico इससे कनाएंगा इससे सब्स deवाद fringe इससे सबस्सापट ниेशनेज़ ले विश्वास्वास के मुझे ठाइ भाइ